कुंभ राशि, ये जबरदस्त टिप्स आपकी शादीशुदा जीवन को बनाएंगे खुशहाल, शानदार और रोमांचक। दोस्तों, मैरिज यानी कि शादी एक बहुत ही सुंदर रिश्ते का नाम है। कहा जाता है कि शादी केवल दो इंसानों के बीच का रिश्ता नहीं, बल्कि दो परिवारों के बीच का रिश्ता है, जिसकी गांठ एक तरफ से आदमी और दूसरी गांठ औरत के हाथ में होती है। दुनिया में पति पत्नी के रिश्ते को सबसे अच्छा और पवित्र माना जाता है, लेकिन कभी-कभी हम अपना करियर बनाने के चक्कर में इस रिश्ते को भी नजरअंदाज कर देते हैं, जिससे पति पत्नी के बीच दूरियां आ जाती हैं। इस समस्या का हल हम लेकर आए हैं। आज हम आपको कुछ ऐसी जबरदस्त टिप्स देंगे जो आपके शादीशुदा जीवन में खुशहाली लेकर आएगी। शादीशुदा जीवन में खुशहाली नहीं होगी तो वह रिश्ता अधिक दिनों तक नहीं टिक पाएगा। इसलिए सबसे जरूरी है कि आप अपने जीवन में खुशहाली लाने की कोशिश करें और अपने रिश्तों को समय दें। सबसे पहला है ईमानदारी। किसी भी रिश्ते में जरूरी है ईमानदारी, और खासकर शादी के रिश्ते में ईमानदारी का होना बेहद जरूरी है। आपको कभी भी अपने रिश्ते में कुछ भी छिपाना नहीं चाहिए और पूरी ईमानदारी से अपने रिश्ते को निभाना चाहिए। दूसरा है लव। शादी के रिश्ते में सबसे जरूरी है लव। लव यानी कि प्यार। पर क्या सच में ऐसा है? क्योंकि देखा गया है कि बहुत सारे रिश्ते लव के बिना ही टिके होते हैं। लव होता ही नहीं। अपने बच्चों के लिए और अपने परिवार के लिए साथ रहते हैं सारी जिंदगी। आप यह कह सकते हैं कि वह सफल शादी है, लेकिन आप यह नहीं कह सकते हैं कि यह हैप्पी मैरिज यानी कि खुशियों से भरी शादी है। याद रखें कि समय के साथ प्यार करने के तरीके में बदलाव आ सकता है, पर प्यार कभी कम या खत्म नहीं होना चाहिए। तीसरा है सम्मान। एक दूसरे के प्रति सम्मान होना बेहद जरूरी है। अपनी शादी के प्रति सम्मान होना बहुत ही जरूरी है। शादी के कितने भी साल हो जाए, अपने पार्टनर को सम्मान देना कभी नहीं भूलना चाहिए। चौथा है वात्सल्य। निस्वार्थ भावना से देखभाल करना ही वात्सल्य है। हमेशा एक दूसरे की मदद करना, फिर चाहे कोई भी समय हो, हमेशा एक दूसरे की मदद करना ही वात्सल्य होता है। पांचवा है डिटर्मिनेशन। आधे से ज्यादा शादियां इसी वजह से टूटी हैं। सुखी वैवाहिक जीवन के लिए यह समझना होगा कि यह कोई आसान यात्रा नहीं है। छठा है निष्ठा।
कैसे बनाएं एक सफल शादी? हमेशा पहला पॉइंट ईमानदारी का ध्यान रखें। शादी की बुनियाद दो लोगों के आपसी प्यार, समझ और विश्वास से बनती है। कुछ भी करो, आप हमेशा अपने पार्टनर को बताकर करें, उनसे कुछ भी नहीं छिपाना चाहिए और एक दूसरे को समझने की कोशिश भी करें। सातवां है परिवारों के लिए सम्मान। अधिकतर पति पत्नी के रिश्ते में दरार फैमिली को लेकर आती है। वह एक दूसरे के फैमिली का अच्छे से सम्मान नहीं कर पाते, इसलिए हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि अपने पार्टनर के साथ साथ अपने पार्टनर के परिवार के सम्मान का भी ध्यान रखना चाहिए। अगर आपका पार्टनर चाहता है कि आप फैमिली के साथ रहें तो कोशिश करें उनकी फैमिली के अनुसार खुद को ढालने की और एक दूसरे के साथ सहभागिता निभाने की। आठवां है समय दे। किसी भी रिश्ते की नींव के लिए सबसे जरूरी होता है समय। आप एक दूसरे को जितना समय देंगे आपका रिश्ता उतना ही मजबूत होगा। अगर आप दिन भर दफ्तर में व्यस्त रहते हैं, अपने किसी भी काम में व्यस्त रहते हैं, तो आपको शाम के समय अपने पार्टनर से बात करनी चाहिए, उन्हें समय देना चाहिए, अपने दिन के बारे में बताना चाहिए और उनका दिन कैसा रहा यह भी पूछना चाहिए। अगर उन्हें कोई दिक्कत या कोई परेशानी है तो आप उसका साथ दें और उसका समाधान करें। तो दोस्तों, यह थे कुछ जबरदस्त टिप्स जो कि शादीशुदा जीवन को खुशहाल, शानदार और रोमांचक बनाता है। दोस्तों, अब बात करते हैं शादी के शुरुआती दिनों में कुछ ऐसी गलतियां हमें नहीं करना चाहिए जिससे आपकी बात जो कि तलाक तक पहुंच सकती है। जब दो लोग शादी करते हैं तो दो परिवार एक होते हैं और शादीशुदा जोड़ा एक नई जिंदगी की शुरुआत करते हैं। भारतीय परंपरा में शादी को बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। शादी सिर्फ कुछ दिनों का साथ नहीं होता, बल्कि ये सात जन्म का रिश्ता होता है। शादी एक लड़के और लड़की दोनों के लिए ही एक नया बंधन होता है, लेकिन लड़कियों के लिए यह एहसास थोड़ा ज्यादा खास हो जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि वो शादी कर एक नए घर में आ जाती है और वहाँ की नई परंपराओं को समझने की कोशिश करती है। शादी की शुरुआत में कपल्स अक्सर कुछ गलतियां करते हैं जो कि लाजिमी हैं। हालांकि कई बार कुछ गलतियां ऐसी हो जाती हैं जो रिश्ते को मजबूत बनाने के बजाय उन्हें कमजोर कर देती हैं। आपको बताते हैं कौन सी है वो गलतियां जिससे शादीशुदा कपल्स करते हैं। पहला है बदलने पर जोर ना दे। शादी के पहले लड़का और लड़की सिंगल होते हैं और अपने मन के राजा होते हैं। जिंदगी जीने का उनका अलग अंदाज होता है। हालांकि जब शादी होती है तो दोनों एक दूसरे को अपनी लाइफस्टाइल में ढलने की कोशिश करते हैं। ऐसा करना गलत है क्योंकि कोई भी आदत एक दिन में नहीं बदलती।
कपल्स को हमेशा एक दूसरे की पसंद नापसंद, प्राइवेसी और चॉइस का ख्याल रखना चाहिए। कभी भी अपनी मर्जी अपने पार्टनर पर ना थोपे और ना ही उन्हें अपनी तरह ढालने की कोशिश में जुट जाए। अगर आप ऐसा करने से बाज नहीं आएंगे तो आपका रिश्ता कमजोर हो जाएगा। अगला है पैसा ना बने दिक्कत। पहले के समय पुरुष काम करते थे, लेकिन महिलाएं घर का ही काम संभालती थी। वही अब ऐसा नहीं है। आज के समय में पुरुष और महिलाएं दोनों ही कामकाजी होती हैं। शादी के बाद पैसों को लेकर अक्सर रिश्तों में परेशानियां आ जाती हैं। शादी के बाद या फिर पहले ही फाइनेंशियल बातों को लेकर आपस में बात कर लेनी चाहिए। ऐसा करने से आप अपनी लाइफस्टाइल को आराम से मेंटेन कर सकेंगे और आपके रिश्ते में भी मधुरता बनी रहेगी। अगला है काम छोड़ देना। आज के समय में महिलाएं भले ही ऑफिस में काम करने लगी हो, लेकिन बहुत से पुरुषों की सोच ये होती है कि घर का काम भी महिलाओं का ही होता है। ऐसे में जब दो लोग शादी करते हैं तो पति पत्नी पर ऑफिस के काम के साथ घर की जिम्मेदारी भी छोड़ देते हैं। ऐसे में नई दुल्हन के ऊपर पूरी जिम्मेदारी अकेले में पड़ जाती है और उन्हें रिश्तों में घुटन होने लगती है। ऐसा करने से बचे, घर के काम में हाथ बटाएं ताकि आपके साथ उनके रिश्ते ना बिगड़े। अगला है बातें ना कह पाना। अरेंज मैरिज में अक्सर ये समस्या होती है कि पार्टनर आपस में या परिवार के सामने कुछ बातें खुलकर नहीं कह पाते हैं। ये समस्या लड़कियों के साथ ज़्यादा होती है क्योंकि वो एक नए परिवार में आई होती है। इस बात का ध्यान रखें कि किसी भी परेशानी या बात को मन में ही रखना सही नहीं रहता। किसी भी बारे में परिवार या पार्टनर के साथ खुलकर बात करनी चाहिए क्योंकि ये बातें आगे चलकर बड़ी हो जाती है। आखिरी है एक दूसरे को समझना। भले ही सात फेरे और सात वचन के साथ आप हमेशा हमेशा के लिए एक दूसरे को हो गए हों, लेकिन गृहस्थ जीवन में एक दूसरे को समझने में वक्त लगता है। कई बार इसी वजह से कपल में बहस होने लगती है। हालांकि इस बारे में कभी भी किसी तीसरे व्यक्ति, चाहे वो दोस्त हो या फिर रिश्तेदार, डिस्कस नहीं करना चाहिए। इससे आपकी प्राइवेसी खराब होगी और आपका रिश्ता भी कमजोर होगा। किसी भी बात को आपस में बैठकर सुलझाइए, तभी बात बनी रहेगी। तो यह थी कुछ गलतियां जिसे आपको नहीं करना चाहिए, वरना बात तलाक तक पहुंच सकती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको सच में अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।